खाना खाने के साथ भी और खाना खाने के बाद भी कुछ ऐसी गलतियां करते हैं जो हमारे ओवरऑल हेल्थ को प्रभावित करती है और फर्टाइल एज ग्रुप को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है। अपने परिवार में, आसपास में, रिश्तेदारों में आपने कई लोगों को देखा होगा जिनको माइग्रेन है, जिनको बार बार सर दर्द हो जाता है, थोड़ा सा उनके रूटीन में फ्लक्चुएशन हुआ और उनको सर दर्द हो गया। क्या गलतियां करते हैं, क्या सुधार करने की ज़रूरत है, वो आज का वीडियो टोटली आपको सिखा देगा। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का youtube saheli चैनल में। यहाँ पर हम बात करते हैं विशेषतया महिला स्वास्थ्य की, fertility के लिए Diet Tips की। हमारे कई स्पेशल एपिसोड्स भी हैं, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हमारे अपडेट्स आप तक पहुंचें और आपको फ़ायदा मिले, मेडिसिन से छुटकारा मिले। कई बार आपने देखा होगा कि सर्दी का दिन है और सुबह-सुबह ब्रेकफास्ट में चाय के साथ में पराठा या चाय के साथ में अपना ब्रेकफास्ट ले रहे हैं, मील ले रहे हैं। तो क्या ये सही है? चाय क्या है? जो चाय हम पीते हैं, मिल्क एडेड टी या फिर कॉफ़ी, ब्लैक टी भी ले सकते हैं और नॉर्मल ब्लैक कॉफ़ी को भी हम इसी कैटेगरी में कंसीडर करेंगे, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे ऐसे कमेंट आए हैं कि क्या ब्लैक कॉफ़ी ले सकते हैं, क्या ये ले सकते हैं। तो मैं इन सारी चीज़ों को समझाने की कोशिश करूंगी आपको पूरे वीडियो में कि ब्लैक टी, ब्लैक कॉफ़ी या मिल्क टी और कॉफ़ी हो, जब आप अपने मील के साथ लेते हैं तो क्या-क्या नुकसान हो रहे हैं आपको और किस तरीके से कई लोग पीसीओडी के शिकार हो रहे हैं, कई लोगों को मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर हो रहे हैं, एनीमिया है, खून की कमी है। लो इनकम ग्रुप में ही नहीं, हाई इनकम ग्रुप में भी एनीमिया है because of mistakes, खाने की गलतियों की वजह से। तो क्या-क्या नुकसान आप झेलते हैं जब आप खाने के साथ, खाने के बाद चाय कॉफ़ी लेते हैं या फिर इन जनरल आप कॉफ़ी या चाय बहुत ज़्यादा ले रहे हैं। कुछ ऐसे अमेजिंग ड्रिंक भी मैं बताने वाली हूँ कि जिसको अगर आप अपने खाने के साथ में लेंगे या फिर खाने के बाद में लेंगे तो उससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। ओवरऑल हेल्थ तो अच्छी होगी, आप हर दिन बड़ी खुशी से बिताएंगे क्योंकि शरीर स्वस्थ तो सारा जगह अच्छा लगता है। और साथ ही आपकी infertility की प्रॉब्लम, पीसीओडी, एंडोमेट्रियोसिस, थायराइड की प्रॉब्लम, वेट रिलेटेड जो भी इश्यूज हैं वो भी आप चुटकियों में हल कर लेंगे। आपको बहुत मज़ा आने लगेगा ज़िंदगी में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अपने ब्रेकफास्ट या मील के साथ आप चाय लेते हैं तो चाय आपने ली तो उसके अंदर बहुत सारा टैनिन होता है, जो कि फूड जो आपने खाया, बड़ा अच्छा आयरन रिच आपने फूड खाया तो फूड का आयरन बाइंड कर लेगा वो टैनिन और बॉडी से निकाल देगा। वो आयरन जो आपने खाया है वो आपकी बॉडी को बिल्कुल भी नहीं मिल रहा है, पहली बात। दूसरी बात ये कि जब आप अपने मील के साथ कोई कैफीनेटेड ड्रिंक, चाय कॉफ़ी ले रहे हैं, जो कि सर्दियों में थोड़ा ज़्यादा होता है, घरों में ऐसा देखा जाता है, या फिर सुबह उठते ही खाली पेट बेड टी ले रहे हैं, तो ऐसे में क्या होता है कि आपकी आंतों में टॉक्सिन्स जमा होते हैं। कहते हैं ना पेट में गर्मी हो गई है, ये गर्मी क्रिएट करता है शरीर में, कॉन्स्टिपेशन क्रिएट करता है, लीवर को सुबह सुबह ही एकदम जाके गंदा कर दिया, बहुत सारे टॉक्सिन्स दे दिए लीवर को। अब दिन भर वो लीवर खाना कैसे पचाएगा, आपको हेल्दी कैसे रखेगा? इससे पीसीओडी ट्रिगर होता है, यूट्रस में फाइब्रॉइड, एंडोमेट्रियोसिस के और बढ़ने के, पॉलिप वगैरह के और बढ़ने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। बॉडी का पीएच डिस्टर्ब हो जाता है, जिससे कि इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा होते हैं। और इन्फेक्शन एक ऐसी चीज़ है जिसको आप जाके अच्छे से चेकअप करवाएंगे तभी पता चलने वाला है। बहुत सारे इन्फेक्शन साइलेंटली बॉडी में रहते हैं और कई लोग ट्रीटमेंट लेते हैं, इन्फेक्शन वापस आता है, फिर ट्रीटमेंट लेते हैं, फिर इन्फेक्शन वापस आता है और वो बड़े हार चुके होते हैं। और ऐसे लोगों ने youtube saheli की टिप्स से सक्सेसफुली कंसीव किया है कई मिसकैरेजेस के बाद भी, क्योंकि इन्फेक्शन अगर बॉडी में है तो सबसे पहले ट्यूब पे रिस्क है। यूट्रस में इम्प्लांटेशन कैसे होगा जब वहाँ पे ऑलरेडी इन्फेक्शन है, तो अर्ली प्रेगनेंसी में मिसकैरेज हो सकता है। कई लोगों को तो प्रेगनेंसी रुकना भी बहुत मुश्किल है, ट्यूब में ब्लॉकेज की प्रॉब्लम आ सकती है इन्फेक्शन से। तो सोचिए इतनी छोटी सी बात कि आप अपने खाने में एक छोटी सी चीज़ ले रहे हैं, अनअवेयर हैं आप, पूरी तरह से अनजान है और वो कितना नुकसान पहुंचा रही है। विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी हो जाती है, एड्रीनल्स एग्जॉस्ट हो जाती हैं और हार्मोन्स हमारे बिल्कुल डिस्टर्ब हो जाते हैं। तो खाने में हमको क्या लेना है? सर्दियों में कुछ गर्मा गर्म पीने में बहुत अच्छा लगता है, मील के साथ भी ऐसा बहुत अच्छा लगता है। तो सूप के अलावा हमारे पास ऐसा चाय जैसा कुछ ऐसा ड्रिंक क्या हम ले सकते हैं जो कि क्लिनिकली बहुत ही अच्छे इफेक्ट देता है आपको, आपकी सेहत के लिए, आपकी fertility को भी बूस्ट करता है और न्यूट्रिशन भी आपके फूड का बढ़ा देता है, आपका डाइजेशन अच्छा कर देता है, चेहरा खिला खिला रहता है, एक्नेज नहीं होते, हार्मोनल इम्बैलेंस नहीं होता, फेशियल हेयर्स नहीं आते हैं आपको और आप बड़ी ही खुशी से एक स्वस्थ ज़िंदगी जीते हैं। तो ऐसे कुछ ड्रिंक आप नोट कर लें, लिख लें, याद कर लें और उसे फॉलो करना चालू करें। तो खाने के अगर आपको साथ में लेना है तो आप ginger tea ले सकते हैं। ये जो भी चीज़ें मैं बता रही हूँ आप खाने के बाद में भी ले सकते हैं। गुड़ और अजवाइन की चाय, जिसमें थोड़ा सा आप जिंजर डालें, छान लें, छानने के बाद थोड़ा सा नींबू भी उसमें ऐड कर सकते हैं। लेमन ग्रास की टी ले सकते हैं। खाना खाने के आधे घंटे बाद आप ग्रीन टी ले सकते हैं, नींबू अदरक की चाय ले सकते हैं, अजवाइन की चाय ले सकते हैं। गुड़ के बजाय आप स्टीविया, हनी, इनका भी यूज़ कर सकते हैं। तो शुगर फ्री का आप इस्तेमाल भी इसमें कर सकते हैं। जिंजर, अजवाइन बहुत अमेजिंग हर्ब है, इनका आप चाय बनाएं, हमेशा आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन कई लोगों को कंप्लेन होती है कि काफ़ी गर्म हो जाता है, हमें हीट फील होती है, तो जिंजर की क्वांटिटी कम रखें। आप अगर कम क्वांटिटी में जिंजर यूज़ करेंगे तो औषधि है आपके लिए, अदरवाइज़ आपको बॉडी हीट दे सकती है। अजवाइन के साथ भी ऐसा ही है, तो थोड़ी मात्रा, एक कप में इतना, इतनी मात्रा आप इस्तेमाल कर सकते हैं, एक से दो चुटकी। सो आशा करती हूँ कि ये वीडियो अभी के मौसम के हिसाब को देखते हुए आपको ज़रूरी है कि अपने परिवार के लोगों को बताएं, क्योंकि सर्दियों में चाय हम बहुत बार लेने लग जाते हैं। कई जगह मैंने ऐसा देखा है और बड़ा दुख लगता है कि कितनी बुरी चीज़ को हम इतना प्यार से पी रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं और सेहत के लिए इतनी ख़राब चीज़ है।
सो आई होप ये वीडियो आपको हेल्प करेगा। वीडियो कैसा लगा लिख के ज़रूर बताइए। पसंद आता है तो लाइक कर दीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। आप हमें इंस्टाग्राम पर, एफबी पर youtube saheli पेज को फॉलो कर सकते हैं। साथ ही प्रेगनेंसी केयर के लिए आप हमें यूट्यूब मॉम चैनल पर भी फॉलो कर सकते हैं। Stay happy.